Hey guys, welcome back. कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कुछ ऐसी चीज़ें जिसके पीछे साइंस क्या कहती है जो हमारी गर्दन काली पड़ जाती है। बहुत सारे ऐसे कारण हैं जिनकी वजह से हमारी गर्दन काली पड़ जाती है। सबसे पहला है आता है फ्रिक्शन, यानी कि रगड़ लगना। दोस्तों, कई बार हम हमारे गले में चेन वगैरह पहनते हैं, कई बार तो चेन का कलर निकलना शुरू हो जाता है, उसकी वजह से कालापन आ जाता है। और कई बार जब हम चेन पहनकर सो जाते हैं तो वो स्किन के ऊपर रगड़ लगनी शुरू हो जाती है, उस रगड़ की वजह से भी स्किन पे ब्लैकनेस आ जाती है। हम चेन हमेशा ट्वेंटी फोर आवर्स पहन के रखते हैं, नहीं निकालते, सोते वक्त करवट लेते रहते हैं तब भी चेन नहीं निकालते हैं, और वो चेन जो है वो अपना काम करती है, फ्रिक्शन छोड़ देती है, रगड़ छोड़ देती है, जिसकी वजह से हमारी जो नेक है वो काली पड़ जाती है। और हमेशा याद रखिए, जो हमारी नेक काली पड़ती है वो चेन का जो ये वाला एरिया होता है यहाँ से लेके बैक तक, वही काली होती है। फ्रंट पे इसका कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि फ्रंट को चेन टच नहीं करती। जिस एरिया को चेन टच करती है, रगड़ लगती है, वही एरिया जो है वो ब्लैक पड़ जाता है। लाइकन प्लानस पिगमेंटेंस की वजह से भी हमारी नेक ब्लैक पड़ जाती है। उससे हमारी स्किन के ऊपर ब्लैक ब्लैक स्पॉट्स, धब्बे पड़ने शुरू हो जाते हैं, जो आप अपनी नेक के ऊपर, हमारी स्किन के इस तरफ, हमारी जांघों में, हमारी अंडर आर्म्स में, हमारी बॉडी के कई पार्ट्स में आपको ब्लैकनेस, जो ब्लैक स्पॉट्स हैं, धब्बे जो है वो दिखना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से भी हमारी स्किन जो है वो काली पड़ जाती है। स्टिफ कॉलर शर्ट पहनने से भी हमारा जो नेक है वो काला पड़ जाता है। और कई बार तो हमारी नेक के ऊपर मस्से से बनने शुरू हो जाते हैं, काले स्पॉट्स पड़ने शुरू हो जाते हैं, जिसे निकालना ओ my तौबा ऐसा हो जाता है। और हम सोचते हैं हमारी गर्दन काली क्यों हो रही है। कई बार सन एक्सपोजर की वजह से भी हमारी गर्दन काली हो जाती है। सूरज की लाइट जो है वो सीधा हमारी गर्दन पे पड़ती है। जैसे कि अभी मैंने पोनी की हुई है, जो पीछे का एरिया है वो ढका हुआ नहीं है, उसकी वजह से भी हमारी नेक जो है वो काली पड़ जाती है। एक्नेथोसिस निग्रिसेन की वजह से भी हमारी नेक जो है वो काली पड़ जाती है। इसका मतलब ये होता है कि जब बॉडी के अंदर इंसुलिन की मात्रा ज़्यादा बढ़नी शुरू हो जाती है और हमारी ग्रंथियां इंसुलिन ज़्यादा पैदा करना शुरू कर देती हैं और बॉडी उसे बैलेंस नहीं कर पाती है, जिसकी वजह से हम मोटापा हमारी स्किन के ऊपर, बॉडी के ऊपर आना शुरू हो जाता है और हमारी जो नेक है, नेक की स्किन जो है वो आपस में टच करने लग जाती है, रगड़ लगनी शुरू हो जाती है स्किन की स्किन के साथ, जिसकी वजह से हमारी स्किन जो है, हमारा नेक जो है वो काला पड़ जाता है। बहुत सारे ऐसे जो ओवरवेट लोग होंगे, आपने देखा होगा, कभी भी ध्यान दीजिएगा इस वीडियो को सुनने के बाद कि जो ओवरवेट होते हैं उनकी नेक हमेशा ब्लैक होती है, क्योंकि नेक के ऊपर जो फैट होता है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है और स्किन स्किन के साथ टच करती है, रगड़ लगती है और स्किन जो है वो काली पड़ जाती है।
और एक्जिमा की वजह से भी हमारी स्किन काली पड़ जाती है। दोस्तों ऐसे बहुत सारे कारण हैं, ये सब कारण जिसमें कोई ना कोई आप किसी ना किसी की चपेट में आ ही जाते हैं। अगर आप इन चीज़ों को दूर रखना चाहते हैं तो सबसे पहले एक बात ध्यान में ज़रूर रखें कि जो हैवी स्क्रब होते हैं, मोटे हार्ड स्क्रब होते हैं, उन्हें अपनी नेक पे कभी मत करें। स्क्रब की तो छोड़ दीजिए। स्क्रब कैसे करना है जो आपकी स्किन पे मॉइस्चराइज भी छोड़े, स्किन को सॉफ्ट भी करे। आज मैं आपको एक ऐसी चीज़ बताऊंगी जो बहुत हद तक आपकी स्किन को ब्राइट करेगा। और दोस्तों अगर आप वीक में दो से तीन बार इसका इस्तेमाल करते हैं तो स्किन लाइटन भी हो जाएगी और जो पिगमेंटेशन है और आपको जो भी प्रॉब्लम है नेक के रिलेटेड वो खत्म हो जाएंगी। तो चलिए देख लेते हैं इस डी I Y को कैसे हमने बनाना है जो आपकी एक्जिमा की प्रॉब्लम, फिक्शन की प्रॉब्लम, ओवरवेट, ज़्यादा मात्रा का इंसुलिन बनना, एक्नेथोसिस निग्रिसेन और लास्ट लीचन प्लानस पिगमेंटोसी, इसकी वजह से अगर आपकी गर्दन काली होती जा रही है, दिन पर दिन स्किन का जो कलर है वो चेंज होता जा रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा काला पड़ता जा रहा है, तो आप इस डी I Y का इस्तेमाल ज़रूर करें। तो चलिए देख लेते हैं डी I Y जो आपकी स्किन को लाइटन करेगा और इसके अंदर कोई भी केमिकल नहीं है, बिल्कुल नेचुरल सी रेमेडी है जो आपकी स्किन को लाइटन करने में आपकी बहुत हेल्प करने वाली है। और हाँ दोस्तों, एक बात हमेशा ध्यान रखना, जब भी आप सनस्क्रीन लोशन अपने चेहरे पे अप्लाई करें तो थोड़ा सा सनस्क्रीन लोशन अपनी नेक पे अप्लाई ज़रूर करें। ये इस, इस पूरे वीडियो का सबसे अहम चीज़ है जो आपको याद ज़रूर रखनी है। दो दो घंटे के बाद आपने सनस्क्रीन लोशन अपनी स्किन के ऊपर ज़रूर अप्लाई करना है। और अगर आप धूल मिट्टी प्रदूषण में जा रहे हैं, कहीं पे भी ट्रैवल कर रहे हैं, मार्केटिंग का जॉब है आपका, दिन भर बाइक पे घूमना पड़ता है, तो आप अपनी स्किन को ढक के ज़रूर रखें। तो चलिए देखते हैं आप D I Y. Let's get started. इस रेमेडी को तैयार करने के लिए सबसे पहले हम एक चम्मच शुगर लेंगे। शुगर दोस्तों स्किन को लाइटन करने में, स्किन को सॉफ्ट करने में और इसके अलावा स्किन के ऊपर जो धूल मिट्टी प्रदूषण होता है उसे निकालने में बहुत हेल्प करती है। अगर आपके पास ये शुगर थोड़ा सा दरदरा पीसा हो तो बहुत अच्छी बात है, इससे हमें बहुत कम टाइम मिलेगा स्क्रब को रेडी करने में। इसके अलावा दोस्तों शुगर के अंदर skinwhitning properties होती हैं, जिसकी वजह से हमने आज डी I Y के अंदर शुगर का इस्तेमाल किया है। अब हम लेंगे दोस्तों इसके लिए एक चम्मच भरकर खट्टा दही। खट्टा दही जिसके अंदर लैक्टिक एसिड भरपूर मात्रा में होता है, स्किन को सॉफ्ट, स्मूथ एंड सप्पल करने के लिए दही हमारी बहुत हेल्प करता है। तो एक चम्मच मैंने दही इसके अंदर डाला है। दही दोस्तों इसके अलावा स्किन को लाइटन करने में हेल्प करता है, डार्क स्पॉट्स को खत्म करता है, सनबर्न जो हमारी स्किन के ऊपर आ जाता है उसे लाइटन करने में हेल्प करता है। जब हम कोई भी स्क्रब हमारी नेक पे यूज करेंगे तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारी स्किन जो है वो मॉइस्चराइज भी रहे, तो उसकी वजह से हमने दही का इस्तेमाल किया है।
अब दोस्तों मैं इसके अंदर आधा नींबू निचोड़ लूंगी। नींबू के अंदर विटामिन सी होता है और हम सबको पता है कि विटामिन सी स्किन को लाइटन करने में बहुत मदद करता है। सन एक्सपोजर जो हो जाता है उसकी वजह से जो स्किन पिगमेंट हो जाती है, पिगमेंटेशन आ जाती है स्किन के ऊपर, डार्कनेस आ जाती है, उसे रिमूव करने में लेमन बहुत हेल्प करता है। हमने आधा लेमन जो है वो पूरी तरह से इसके अंदर निचोड़ देना है, पूरा लेमन का जूस जो है वो इसके अंदर आ जाना चाहिए। तो अब हम इसी खाली लेमन से जो हमने निचोड़ चुके हैं, हमने इसी से स्क्रबिंग करनी है। तो सबसे पहले हमने जो हमारा डी I Y बन गया है उसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। क्योंकि दोस्तों मैंने इसके अंदर दरदरा चीनी नहीं लिया था तो मैं पाँच मिनट तक इस स्क्रब को इसी तरह से छोड़ दूंगी ताकि चीनी जो है वो पूरी तरह से इसके अंदर घुल जाए। तो चीनी मैं इसके अंदर रखूंगी थोड़ी देर के लिए, मतलब पाँच मिनट में इसे ऐसे ही रखूंगी। और उसके बाद हम इस लेमन से जो हमारे पास खाली बच गया है, इस खाली लेमन से मैं इस स्क्रब के अंदर डिप करके अपनी नेक पे अप्लाई करूंगी। मैंने चार से पाँच मिनट तक अपनी नेक पर इसकी मसाज करनी है। सर्कुलर मोशन में मैं धीरे धीरे करके नेक की मसाज करूंगी ताकि मेरी जितनी भी स्किन है उसके ओपन पोर्स है और जो डेड सेल है वो प्रॉपरली इंप्रूव हो सके। डेड सेल निकल कर हमारी जो स्किन वाइट है वो बाहर आए और स्किन की लेयर्स भी खत्म होती रहें। वीक में दो बार इसका इस्तेमाल जरूर कीजिए अगर आप अपनी काली स्किन को निकालना चाहते हैं और एक निखरी सी स्किन पाना चाहते हैं।
सो एवरीवन, कैसा लगा D I Y? I hope आज का डी I Y आप लोगों को ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको ये डी I Y पसंद आया है तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। अगर आप इसी तरह की और भी इंटरेस्टिंग और अच्छी सी वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, घंटी पे क्लिक ज़रूर कर देना ताकि आने वाला वीडियो और उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों से बिल्कुल मिस ना हो। तो मिलूंगी नए वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.